तो आज मैं जिस इंपॉर्टेंट नोटिस के बारे में बात करने जा रही हूँ वो आप सभी लोगों के फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। एक एक चीज़ को जो मैं बोल रही हूँ बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करिएगा, बिकॉज ऐसी यूनिवर्सिटी में कोई अपना टाइम एंड पैसा इन्वेस्ट करना नहीं चाहता है जिनकी डिग्री वैलिड ही नहीं है। तो अच्छे से सुन लीजिए कौन से कौन से ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी डिग्री अब वैलिड नहीं है डिस्टेंस लर्निंग के मामले में। ऑल्सो अगर किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ले रहे हो तो भी इन नियम का फॉलो करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो degree null and void consider हो जाएगी। तो ये पब्लिक नोटिस है एंड ये नोटिस है annamalai यूनिवर्सिटी को लेकर के। आई एम श्योर कि जब आपने डिस्टेंस लर्निंग का नाम सुना होगा तो इस यूनिवर्सिटी का नाम भी सुना होगा। ये tamil nadu की एक बहुत ही रिनोन यूनिवर्सिटी है, उसके बावजूद इन्होंने UGC के नियम को फॉलो नहीं किया। 2014 तक इनको परमिशन दी गई थी ओडीएल मोड प्रोग्राम रन करने की, लेकिन उसके बाद इनको UGC की तरफ से परमिशन नहीं है। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने ओडीएल एंड ऑनलाइन मोड में अपने कुछ प्रोग्राम्स रन किए। तो अब इसका नतीजा क्या होगा, यूनिवर्सिटी को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता to be honest, and UGC ने भी बोल दिया कि ये जिम्मेदारी यूनिवर्सिटी की होगी, UGC की नहीं। सारा का सारा जो डिसएडवांटेज है वो मिलेगा स्टूडेंट्स को। उन्होंने जितने भी स्टूडेंट्स 2014 के बाद जिन्होंने ओडीएल मोड में वहाँ से अपनी डिग्रीज को लिए, या तो उनको डिग्री अवार्ड ही नहीं की जाएगी अब, एंड अगर की गई होगी तो फ्यूचर में करियर वाइज तो उसका कोई वैल्यू नहीं है। इसलिए आप जिस भी यूनिवर्सिटी में अपने आप को इनरोल करते हैं, डिस्टेंस और प्राइवेट और public whatever, you must see कि वो UGC अप्रूव्ड हो एंड उनके कोर्सेज भी अप्रूव्ड हो, वरना आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो सकता है जैसा अभी यहाँ इन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के साथ हुआ होगा। UGC is very very strict about their guidelines. अगर कोई भी यूनिवर्सिटी UGC अप्रूव नहीं है देन वहाँ के डिग्री का कोई वैल्यू ही नहीं है। डजेंट मैटर कि आपने कितने सालों तक उसको किया है, कितने ऑनेस्टली किया है, कितने अच्छे मार्क्स आए हैं, if the university is not UGC approved the degree is not valid. इस केस में आप अपने distance learning and whatever universities को एक बार फिर से डबल चेक कर लीजिएगा कि वहाँ पे UGC अप्रूव लिखा है कि नहीं। कि जिस भी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हो वहाँ पे ये चीज़ लिखी हुई होनी चाहिए that it is UGC approved. So if you are thinking about IGNOU, I must tell you, you should feel relax that it is 100% genuine and UGC approved. मैंने अपना जो फर्स्ट वीडियो यूट्यूब पे बनाया था वो भी इसी बारे में बताया था कि इग्नू की डिग्रीज वैलिड है कि नहीं। उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वहाँ मैंने बहुत डिटेल में बताया कि कैसे लोग सोचते हैं कि वहाँ के लिए भी डिग्रीज वैलिड नहीं है, एंड जबकि डिस्टेंस लर्निंग के मामले में एक इग्नू ही है जो अभी तक fair means of UGC follow करता हुआ आया है। इसलिए फील सेफ, फील अश्योर्ड, वहाँ से ली गई डिग्री के साथ ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। And I real feel really sorry about the students जिन्होंने यहाँ से अपनी डिग्री ली थी। सो, आपके साथ भी ये हो सकता है, इसीलिए बहुत ध्यान से अपनी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करिए आप।
बच्चों ने 2014 तक यहाँ से अपनी डिग्रीज ली हैं उनको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज उन तब तक UGC के गाइडलाइंस फॉलो हो रहे थे, बट 2014 के बाद इंस्ट्रक्शंस थे कि ओडीएल एंड ऑनलाइन मोड में प्रोग्राम इस यूनिवर्सिटी को रन नहीं करने, उसके बावजूद इन्होंने किए। सो दैट्स वाई अब 2014-15 के बाद वाली जो भी डिग्रीज़ हैं, बैचलर डिग्रीज और पीजी डिग्रीज, वो वैलिड नहीं होंगी। दैट्स वाई आप किसी भी कोर्स में इनरोल होते हो तो आपकी जिम्मेदारी है, स्टूडेंट्स की जिम्मेदारी है। टू बी ऑनेस्ट यूनिवर्सिटी को ब्लेम मत करिएगा, आपको खुद चेक करना चाहिए। किसी यूनिवर्सिटी में आप पैसा दे रहे हो, अपना 2 से 4 साल का समय दे रहे हो, तो वो जेन्युइन भी है कि नहीं, इसको चेक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी ही होती है। सो, <clears throat> अगर आप, अगर आपके साथ ऐसा हो चुका है then what can I से, आप रीस्टार्ट करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आपने नहीं किया देन आपके पास अभी भी मौका है। You have got this notice then you feel blessed. आप अब अपना सही डिसीजन लीजिए सही रास्ते में। एक बार मैं पब्लिक नोटिस पढ़ के सुना देती हूँ सो दैट कोई कंफ्यूजन ना हो। It has come to the notice of UGC that Annamalai University is running the distance education program and admitting students in open and distance learning mode without approval of UGC in gross violation of all condition laid down under UGC. आप समझ गए होंगे UGC के नियमों को, गाइडलाइंस को इस यूनिवर्सिटी ने फॉलो नहीं किया, ये लिखा गया है। As per the above regulation, no higher educational institution shall offer any open and distance learning programs and or online programs and admit learners thereto unless it has been granted recognition by the commission. समझ गए आप कि किसी भी यूनिवर्सिटी को बिना UGC के परमिशन के हायर स्टडीज़ को ऑफर करने की परमिशन नहीं है। बिना UGC के ध्यान में डाले आप अपने मन से कोई भी डिग्री अवार्ड नहीं कर सकते हो। The Annamalai University was only recognized to offer any program in ODL mode till academic year 2014 to 15. And जैसा कि मैंने बोला, and no further recognition has been of accorded to it after offer any program through ODL mode. Accordingly, the ODL program offered by the University Tamil Nadu without prior approval of UGC. तो UGC से अप्रूवल लेने के पहले ही इन्होंने अपने प्रोग्राम्स रन कर दिए। So the university is solely responsible for the career consequences of the student if any arising out of the same. तो यहाँ से उन्होंने बोल भी दिया एंड अपना तो हाथ भी झाड़ लिया कि अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर आपकी यूनिवर्सिटी की जिम्मेदारी है, UGC किसी के लिए जिम्मेदार नहीं है। वहाँ के ऑफिसेज में जा करके फिर कोई क्लेम ना करे, बिकॉज उसने पहले ही बोल दिया कि हमसे परमिशन लेकर के डिग्री दो, नहीं दी है तो ये आपकी गलती है। Therefore, the general public, students and other stakeholders are cautioned through the public notice not to take admission in any program offered by Annamalai University, Tamil Nadu through ODL mode. Taking admission in such program may jeopardize the career of students in view of the absence of recognition of programs by UGC. तो साफ-साफ लिख दिया है कि आपके करियर पे असर पड़ेगा अगर बिना UGC के परमिशन वाली किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हो तो आपका खुद का नुकसान है। जो भी स्टूडेंट्स या जो भी कोई भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो पहले देख लीजिए कि UGC ने उसको अलाउ किया है कि नहीं किया है कोर्सेज रन के लिए, तभी यहाँ पे एडमिशन लीजिए। तो साफ-साफ नोटिस भी आप समझ गए होंगे। तो अपने आप को किसी तरह के इस तरह के स्कैम करवाने से बचें आप लोग सब, बिकॉज बहुत बहुत लॉस हो सकता है।
ये था इम्पॉर्टेंट पब्लिक नोटिस UGC के तरफ से। Please don't forget to share it with your friends and family, because बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस डिग्री के बारे में उनको जानना ज़रूरी है कि वहाँ से स्टडीज़ डिसकंटिन्यू कर दी गई हैं, उनका फ्यूचर बर्बाद हो सकता है। सो, अपने साथ साथ उन लोगों के साथ भी ये न्यूज़ शेयर करें। एंड अगर आपको इग्नू से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है about assignments, re evaluation, re registration, exam forms, any other update और notice, then feel free to drop it down in my comment section below. Also please like, share and subscribe to my channel. I will see you with the next update. Thank you.